हेलो दोस्तों स्वागत है आपका SSC के कॉमनेडर के सीरीज में आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कुश्चन नमबर 155 to 165 और ये कुश्चन्स SSC टैक्स असिस्टेंट एक्जाम 14 दिसंबर 2008 में पूछे जा चुके हैं तो चले शुरुआत करते हैं हम लोग अपने कुश्चन नमबर 156 से तब उसके साथ कोई प्रिपोजिशन नहीं लगाया जाता है ठीक है आगे बढ़ है कुश्चन नमबर 157 I do not know where could he have gone जब समझने के हैं जब हम बोलते हैं I do not know तो हमारा यह sentence indirect narration का sentence है जिसमें auxiliary verb को subject के पहले लिखना बिलकुल गलत होता है नहीं error है part A में 158 I suggest that he goes he goes गलत है he should go होना चाहिए suggest के बाद आने वाले that clause में should plus be one का use करते है error है part 2 में 159 the introduction of tea and coffee and such other beverages have not been without some effect देखे भाई आप अच्छे से देखें यहाँ पर subject है the introduction जो एक singular subject है इसलिए have का उपियोग गलत है उसके जगा hedge का उपियोग होना चाहिए और चुकिए यहाँ पर without का उपियोग किया गया है इसलिए some के जगा any हो रहा चाहिए यहाँ पूरी तरह से error है part 3 में हम लोग चलें अब question number 160 की तरफ ठेक है question number 160 यह रहा in spite of the road block the guards allowed us allow somebody के बाद 2 पलस भीवन का उपियोग होना चाहिए था यहाँ भीवन तो है लेकिन 2 missing है इसलिए error है part 3 में question number 161 the newer type of automatic machines देखे machines एक plural subject है इसलिए washes के जगा wash का उपियोग होना चाहिए error है part 2 में question number 162 by the time we got our tickets and entered the cinema theater the show was already begin ठेक है जिस समय तक हम लोग ने ticket खरीदा और cinema theater में परवेश किया उस समय तक so already शुरू हो चुका था तो हो चुका था के लिए past perfect use होना चाहिए had already begun होगा error है part 3 में question number 163 each of the students in the computer class has to type their own research paper this semester यहाँ there का उप्योग गलत है कैसे देखे each of के बाद noun तो plural होता है लेकिन verb singular होता है और इसके लिए आने वाला pronoun भी singular होना चाहिए तो there के जगा क्या होना चाहिए huge होना चाहिए error किस part में है part 3 में ठीक है question number 164 164 देखते है the fact of me being a stranger does not excuse his conduct देखे भाई off एक preposition है तो यह जो भी फोर है वो जिरंड हो गया और जिरंड के पहले कभी भी objective केस का उप्योग नहीं करते हैं बलकि possessive केस का उप्योग करते हैं यहनि me का उप्योग गलत है इसके जगा my का उप्योग होना चाहिए एरर है पार्ट A में last question आज के वीडियो का 165 का the sea looks as if it has been hesitated देखे एजिफ है और एजिफ के पहले present indefinite का clause है तो एजिफ के बाद present perfect नहीं होना चाहिए बलकि where का उप्योग होना चाहिए एरर है पार्ट 2 में तोस्तों यह था आज का हमारा वीडियो 165 तक common error 166 से 175 तक अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगा और आप इससे कुछ सीख पाए तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक share करके पहुँचा दें और अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज क्रैक एक्जाम्स को लाइक करना न भूले और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल क्रैक एक्जाम्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को टेच कर दें ताकि इस तरह के वीडियो के नोडिफिकेशन आप तक सही समय पर पहुंच जाएं Unacademy पर इस तरह के educational वीडियो देखने के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं Unacademy Learning App के सर्च बार में लिखें उदैश अंकर सोनी और आपको मेरे सारे courses वहां नजर आएंगे और वो courses भी अगर आपको useful लगे तो आप वहां मुझे follow कर सकते हैं Thank you very much